तो अभी देखिए दिग्गज के रिजल्ट आ चुके हैं IT में टीसीएस, और देखिए यहाँ पर रेवेन्यू जो है वो बढ़ता हुआ है और एक्सपेक्टेशन के हिसाब से ही आया। मार्च इकतीस 2022 इक्यावन हजार पांच सौ बहत्तर करोड़ रुपए की नेट सेल थी, जो कि बढ़कर साठ हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ की यहाँ पर नेट से निकल के आई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर यहाँ पर देखें तो अट्ठावन हजार सात सौ उनचास करोड़ से बढ़कर साठ हजार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए की यहाँ पर नेट सेल करी है। सो कुल मिलाकर यहाँ पर अगर आप देखें तो इस क्वार्टर में बहुत ज्यादा आपको अपसाइड नहीं दिखी है। इस हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पर जो है ना, जो आपका है ना एक नेगेटिव या पॉजिटिव की अगर आप देखेंगे तो ना तो नेगेटिव है ना ही बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, एकदम न्यूट्रल रिजल्ट रहे हैं। और यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर आप देखेंगे नेट सेल तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक लाख पचानवे हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़ की नेट सेल थी आ, मार्च 2022 में, जो कि 2023 का अगर हम देखेंगे मार्च का दो लाख दो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ सात करोड़ की यहाँ पर जो है नेट सेल रही है, यानी टोटल इनकम रही है। तो बहुत ज़्यादा अप नहीं है, इसको याद रखिएगा। इसके साथ साथ यहाँ पर देखिए आईसीआईसीआई के जो हमें एक्सपेक्टेशन वो हम देखेंगे, लेकिन प्रॉफिट की बात करें तो नौ हज़ार नौ सौ उनचास करोड़ का प्रॉफिट था मार्च इकतीस 2022 में, जो कि मार्च इकतीस 2023 में ग्यारह हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट आया और आईसीआईसीआई को कहीं ना कहीं बीट किया है। ये आईसीआईसीआई का एक्सपेक्टेशन था, आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का, उसको बीट किया है। दस हजार ये, ये तो ईयर ऑन ईयर बेसिस था, क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर क्या है दस हज़ार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए का यहाँ पर प्रॉफिट था दिसंबर 2022 में आपके Q3 में, जो कि बढ़कर यहाँ पर ग्यारह हज़ार चार सौ छत्तीस करोड़ का प्रॉफिट निकल के आया है क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर। अब एक्सपेक्टेशन जो है ना आईसीआईसीआई डायरेक्ट का यहाँ पर जो है एक्सपेक्टेशन को थोड़ा सा बीट किया है। यहाँ पर अनुमान लगा के रखे 13.1 परसेंट, ऑलमोस्ट यहाँ पर 14 परसेंट का यहाँ पर नेट प्रॉफिट करके दिखाया। ग्यारह हज़ार दो सौ चौबीस करोड़ था, ग्यारह हज़ार चार सौ करोड़ के ऊपर का यहाँ पर प्रॉफिट करके दिखाया है। सो अच्छा है। क्वार्टर दर क्वार्टर यहाँ पर जो है 3.5 परसेंट का यहाँ पर जो है ऑलमोस्ट यहाँ पर जो एक मानकर चल रहे थे कि उससे थोड़ा सा ही बीट किया है। अब जल्दी से बात करते हैं यहाँ पर बीएफएसआई सेगमेंट जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। देखिए क्या हुआ है, कोई अपसाइड नहीं है। क्वार्टर दर क्वार्टर देखिए आप बाईस हजार एक सौ पैंतालीस करोड़ की नेट सेल थी दिसंबर 2021 में, ओ सॉरी 2022 में आपके Q3 में। Q4 का अभी निकल गया है दो बाईस हजार छह सौ अट्ठाईस करोड़ की नेट सेल, यानी कि स्लो डाउन है, स्लो है, बहुत ज़्यादा आपका देखा हो तो बिल्कुल भी यहाँ पर जो है बढ़ता हुआ नहीं आया है। बीएफएसआई सेगमेंट एकदम म्यूट है, म्यूटेड है। सो, अगर हम आप यहाँ पर जो है ना ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखेंगे तो उन्नीस हजार पाँच सौ बत्तीस करोड़ रुपए का यहाँ पर जो है ना आपका दो हज़ार बाईस मार्च में यहाँ पर आपका नेट सेल था, जो कि यहाँ पर जो है बाईस हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ का निकल गया है। लेकिन हम स्लो डाउन की बात कर रहे हैं तो हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नहीं, बल्कि क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर ही देखना और क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर ये दिख रहा है कि हाँ भैया स्लो डाउन कहीं ना कहीं है। सो अभी देखिए चार्ट को यहाँ पर जो है थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं और यहाँ पर देखिए आज जो क्लोजिंग हुई है, ये रेजिस्टेंस लेवल से ही नीचे यहाँ पर जो है डाउन हुआ है। मतलब जाने की कोशिश करी थी, पार करने की कोशिश करी थी, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। और अनडिसाइड मतलब यहाँ पर ना हाँ और ना वाली कैंडल बनी है, किसी को कुछ नहीं पता, कंफ्यूजन है। एक्चुअल में Q4 को लेकर बहुत टसल है, जो भी होगा वो कल तीन से चार परसेंट का तो यहाँ पर होने वाला है। या तो डाउन साइड तीन से चार परसेंट की होगी या फिर अपसाइड जो है वो तीन से चार परसेंट मिलेगा। और अगर अपसाइड मिलेगा तो इन्फोसिस भी यहाँ पर ऊपर होगा। तो ऐसे में अगर कोई यहाँ पर जो है ना मार्केट में कुछ पोजीशन बना के गया है, तो अगर यहाँ पर जो है अपसाइड पकड़ी आईटी ने, तो यहाँ पर टीसीएस के साथ साथ इन्फोसिस भी दौड़ेगा और यहाँ पर टेक महिंद्रा भी दौड़े, तो कल अच्छी खासी रैली हो सकती है मार्केट के अंदर। लेकिन अब यहाँ पर पता नहीं कैसा क्या जवाब मिलेगा और कमेंट्री यहाँ पर जो है क्या चल रही है वो क्या जवाब देगी ये तो पता नहीं। तो कल का अगर यहाँ पर जो है नीचे अगर गया तो तेरह सौ इक्यावन के आसपास यहाँ पर जो है ना, सॉरी तीन हज़ार एक सौ इक्यावन के आसपास यहाँ पर जो है आपका सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा टीसीएस। अगर वो तीन हज़ार एक सौ इक्यावन भी टूटा तो फिर यहाँ पर तीन हज़ार पचानवे का जो लेवल है वो कहीं ना कहीं सपोर्ट देने की कोशिश करेगा। तो पहले तीन तीन हज़ार एक सौ इक्यावन और दूसरा तीन हज़ार पचानवे का लेवल, तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल है। इनके आसपास यहाँ पर जो है अगर ये गैप डाउन बहुत ज़्यादा होता है तो फिर यहाँ पर जो है आपका ये सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। लेकिन इन केस अगर तीन हज़ार पचानवे अगर टूट गया तो यहाँ पर जो है ना दायरा वो बढ़ जाएगा और कहीं ना कहीं बावन हफ्ते का लो, 52 वीक लो, और कल यहाँ पर जो है ना ये अगर गैप डाउन इसके अंदर रहा और यहाँ पर जो है इन्फोसिस भी टूटा और विप्रो भी टूटा, तो आप ये समझ लीजिएगा कि कल एक भारी बिकला बिकवाली जो है ना वो मार्केट के में भी गहराएगी। और ये 52 वीक लो से बहुत ऊपर है, टीसीएस से यहाँ पर ऑलमोस्ट आठ से नौ परसेंट ऊपर है। और इन्फोसिस अगर आप देखें तो तीन ही परसेंट के आसपास, तीन परसेंट आज थोड़ी सी तेजी आई है, वो चार परसेंट मान लेते हैं, चार परसेंट ऊपर है अपने फिफ्टी टू वीक लो। तो कल ये क्या सिनेरियो बनेगा, ये बहुत कंफ्यूजन वाला है, कैसे मार्केट इसको लेगा। तो कुल मिलाकर लेवल्स पे ध्यान रखिए, अगर यहाँ से सपोर्ट लेता है इन दोनों लेवल से तो फिर अच्छा होगा, टीसीएस के अंदर हो सकता है रिकवरी भी आ जाए, राइट, थोड़ा बहुत यहाँ पर देखना पड़ेगा उसको। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिएगा, और अगर आप कुछ वीडियो को प्रॉब्लम है, कुछ पूछें, कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब दीजिए वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।